Prof.dharmender Sharma जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
जय मां इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप समस्त जितने भी हमारे दर्शक हमारा कार्यक्रम देखने वाले हैं, सभी के ऊपर माँ भगवती की कृपा बरसे, सभी की मनोकामनाएं पूर्ण हो। आज का पंचांग 13 मार्च सन 2020, दिन शुक्रवार, कृष्ण पक्ष, चैत्र मास, संवत 2076, तिथि चतुर्थी, नक्षत्र स्वाति, राहु काल 10:30 से 12, दिशा शूल पश्चिम दिशा। आज हम अपने सभी दर्शकों से उगते हुए सूर्य, प्रातःकालीन भोरकालीन के सूर्य का वर्णन करना चाहते हैं। आप एक बात हमेशा ध्यान रखें कि जीवन तकलीफ़ों से भरा रहता है और इन तकलीफ़ों का समाधान भी व्यक्ति के पास होता है। संसार में अगर समस्याएं हैं तो समाधान भी है, क्वेश्चन है तो उसका आंसर भी है। जीवन में नाना भांति की तकलीफ़ों से हम लोग गुजरते हैं। कभी शरीर में कष्ट रहता है, कभी मन में कष्ट रहता है, तो कभी नाना भांति की व्याधियाँ, नाना भांति की समस्याएं हमारे जीवन में आती रहती हैं। surya sadhna और ख़ास तौर से प्रातःकालीन सूर्य की साधना व्यक्ति की काया को निरोगी ही नहीं बनाती, बल्कि उसकी बहुत सारी मनोकामनाओं को पूर्ण भी करती है। गायत्री साधना का विपुल साहित्य, गायत्री साधना का विपुल ब्यौरा हमारे वेदों में भी है, पुराणों में भी है, उपपुराणों में भी है, शास्त्रों में भी उसका जिक्र है, ऐसी बहुत बल्लिकाओं में भी उसका जिक्र है, तंत्र शास्त्रों में भी नाना भांति के जिक्र बताए गए हैं। मेरे दर्शकों, प्रातःकालीन उगते हुए सूर्य की साधना अगर कोई व्यक्ति करने लगे अब आजकल क्या है कि अर्बन सिटीज़ हैं, बड़े-बड़ी मीनारें बन गई हैं, कई घर तो इस प्रकार के बन जाते हैं, इस प्रकार के फ्लैट हैं, इस प्रकार की विलास तक हैं कि वहाँ सूर्य के दर्शन नहीं हो पाते। लेकिन आज का जो हमारा ये सब्जेक्ट है ये केवल तब कार्य करेगा अगर आपको सूर्य देव के दर्शन होते हैं, और वो भी प्रातःकालीन। प्रातःकालीन सूर्य आपके सामने हो, जिस समय सूर्य उगे, कभी आपने उगते हुए सूर्य को तो देखा ही होगा ना, कितने सुंदर लगते हैं कि पहाड़ों की चोटियों से निकलते हुए गरिमा में, गौरव में तामवर्णी सूर्य, कितनी सुंदर उनकी आभा होती है। और जो लोग पहाड़ों में रहते हैं, जो लोग पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, उनके किनारे रहते हैं, उनसे पूछिए कितने खूबसूरत लगते हैं जब सूर्य सुबह सुबह नजर आते हैं। जो लोग समुंदर के किनारे रहते हैं उनसे पूछिए कि किस प्रकार से सुंदर सूर्य लगते हैं। और जब सूर्य अस्त भी होते हैं तो माना ऐसा लगता है कि समुद्र में अंदर समा रहे हैं। कोणार्क के सूर्य को देखिए, अगर किसी ने दर्शन किए हों, कितने अच्छे लगते हैं सूर्य। वास्तव में surya sadhna अद्भुत है और शास्त्रकारों ने भी अद्भुत ज्ञान हमें दिया है। सूर्य को नवग्रहों का राजा नवग्रहों के मंडल में स्थापित कर दिया। नवग्रहों के राजा को सूर्य, यानी कि ऐसे सूर्य जो वास्तव में जिनका ना आदि है ना अंत है। सूर्य दस दिन सर्दियों में ना दिखे तो कैसा लगता है। जिन इलाकों में सूर्य बिल्कुल नज़र नहीं आते, कई कई महीने तक नज़र नहीं आते, ऐसे भी कुछ सूबे हैं, प्रदेश हैं, ऐसे भी कुछ स्थान हैं विश्व में, बड़ा अजीब सा नज़ारा लगता है, दम घोटने वाला नज़ारा होता है। मेरे दर्शकों, सुबह सुबह सूर्य उदय होते हुए, जब सूर्य उदय हो रहे हों, उस वक्त में आप सूर्य को खुली आंख से, हल्की नम आंख से, बहुत आंखें ना खोलें, अधकचरी सी जैसी आंखें होती है, आराम से, जैसे आप भक्ति के मूड में हो, एक खुमारी व्यक्ति के ऊपर छा जाती है। उन नेत्रों के साथ सूर्य को निहारें और मन में एक बीजात्मक मंत्र ओम ह्रीं हम सह, दोबारा सुने, ओम ह्रीं हम सह, इस मंत्र का जाप चल रहा हो और सूर्य देव आपके समक्ष धीरे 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 आपको वो उनका अक्ष बढ़ता हुआ नजर आए। लेकिन ये साधना तभी की जाती है जब सूर्य आपको प्रतिदिन उगते हुए दिखे। ऐसा नहीं कि जैसे हर शहर में, हर शहर का आपको पता होता है, आप अपने पंचांग में भी देखते हैं, कैलेंडर में भी देख सकते हैं कि सूर्य उदय का समय क्या है। नहीं तो एक दो दिन सूर्य को देख लें कि भाई इतने बज गए, इतने मिनट पर सूर्य निकलते हैं, हमें अब कल से ये साधना करनी है। आप इसमें कृष्ण पक्ष, शुक्ल पक्ष का कोई ऐसा वो नहीं है।
भद्रा हो, कोई भी ऐसी राहु काल हो, किसी चीज़ का इसमें वो नहीं है। राहु तो समक्ष का ता आ ही नहीं सकती जब आप सूर्य की विशिष्ट चमत्कारिक साधनाएं करती हैं। सुबह सुबह की बेला हो और बस आपको प्रॉपर समय पता होना चाहिए कि सूर्य इतने बजे उगते हैं। उससे पहले सिद्धासन में, एकासन में, वज्रासन में नहीं बैठना, सिद्धासन में बैठना है। पालथी हालथी मार के आराम से मेरुदंड को सीधा रखना है और सूर्य को जब सूर्य निकल रहे हों, आपकी टकटकी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं स्टेयर गेज, आप टकटकी लगाए हों और आपके सामने सूर्य धीरे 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 जैसे पानी से ऊपर कोई चीज़ आती है, ऐसे सूर्य ऊपर आ रहे हों और आप एक मंत्र का उच्चारण कर रहे हों, ओम ह्रीम हम से। मुझे कुछ बातें रिपीट करनी पड़ती हैं, आप बोर भी हो जाते होंगे लेकिन करनी पड़ती हैं। ओम ह्रीम हम से एक मंत्र ये है, इसी मंत्र को आपने जपते रहना है। कब तक? जब तक सूर्य पूर्ण रूप से न निकल जाए और ऊपर तक ना उठ जाए। ये प्रक्रिया प्रतिदिन पंद्रह मिनट होनी चाहिए। पंद्रह मिनट का जप, और बीच बीच में ऐसा नहीं है कि सूर्य को एक साथ आप देखते रहें, जब निकल रहे हो तब देखें, उसके बाद बीच बीच में आई बंद भी करें, खोले भी बंद भी करें, ताकि आंखों पे कोई जोर ना पड़े। और ये एक तरह से त्राटक क्रिया भी हो जाती है। ऐसा करने से व्यक्ति में कमाल की ऊर्जा पैदा होती है। ऐसा करने से व्यक्ति में कमाल की सम्मोहन शक्ति पैदा होती है। ऐसा करने से चेहरे पर दाग धब्बे झाइयाँ दूर हो जाती हैं। ऐसा करने से निस्तेज चेहरा तेजवान बनता है। ऐसा करने से जो कई बार से शब्द सा चेहरा होता है आपका, वो पुलकित हो उठता है। और जब आप दस पंद्रह मिनट ऐसा कर लें, दोनों हथेलियों को रगड़ें और चेहरे पर मलें, सूर्य देवता को खड़े होकर के प्रणाम करें। संभव हो सके तो एक लोटा जल, हल्का सा उसमें मीठा और हल्का सा उसमें सिंदूर या मतलब लाल रंग जो रोली होती है, रोली मिली हुई हो, सूर्य देवता को अर्पण करें। फोर्टी डेज, चालीस दिन करें और इकतालीसवें दिन सूर्य देवता के नाम से गौ माता को जाकर के गुड़ खिलावें। इकतालीस दिन की साधना है यानी कि। और इन बिटवीन जितने भी रविवार आते हैं, यदि उन रविवारों में आप रविवार का व्रत रखें या व्रत नहीं रख सकते तो उस दिन नमक ना लें रविवार के दिन। अद्भुत साधना है ये। आपको जिन्हें अपनी शक्ति बढ़ानी है, अपनी ऊर्जा बढ़ानी है, अपने चेहरे के ऊपर एक तेज प्रकट करना है, अपनी आंखों में एक एक तरह से एक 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 ऐसा आकर्षण पैदा करना है, एक ऐसी चुंबकीय शक्ति पैदा करनी है, और नवग्रहों के राजा सूर्य को प्रसन्न करना है, अपनी विभिन्न कामनाओं को पूर्ण करना है। ये साधना करने से शत्रु भी कमज़ोर पड़ जाता है। ये साधना करने से ग्रह भी आपके कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं। बहुत अच्छी साधना है। देखो, आप थकना मत, थोड़ा थोड़ा जो हम कुछ बताएं। अब ये जैसे आज मैंने कहा है तो ज़रूरी नहीं आपके पास समय है तो अभी शुरू करें, रुक जाइए, इस साधना को अपने डायरी में नोट कर लीजिए। कई बार हमारे एपिसोड फिर आपको मिलते नहीं हैं, तो आप इस चीज़ को नोट कर लीजिए, शर्मा जी ने ऐसे ऐसे बताया। कभी भी भविष्य में दो महीने में, चार महीने में, छः महीने में, साल में एक बार ज़रूर फोर्टी वन डेज़ करिएगा, बहुत अच्छा लगेगा आपको। जिनकी आई साइट वीक है उन्हें भी अच्छा लगेगा। बस वो लोग बहुत ज़्यादा सूर्य को निहारे ना, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा देखते रहे और आंखें बंद करते रहे। करके देखें आप, आपको ना अच्छा लगे तब आप हमें बताइए। खैर, तो आप ज़रूर करिएगा। आइए दर्शकों का समय हो चला आज की ध्यानमाला का। जुड़ते हैं आज की ध्यानमाला में भगवान श्री राम से।
ॐ रामो राजमणि सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेणा विहता निशाचरचमू रामाय तस्मै नमः। रामा नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽम्यहं। रामे चित्तलया सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। आदो राम तपोवनं दिगमनं हत्वा मृगं काञ्चनं वैदेहीहरणं जटायुमरणं सुग्रीवसंवासनं बाले निग्रहणं समुद्रतरणं लङ्कापुरे दाहनं पश्चाद्रावणकुम्भकर्णहननम् एतद्धि रामायणम्। एतद्धि रामायणम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवान श्री राम की कृपा सबके ऊपर बरस रही है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। तो दर्शकों, आज हमने एक अद्भुत साधना आपको बताई। इसे अपने जीवन में अंगीकार करें, उतारें, अच्छा लाभ मिलेगा। आपकी जन्म पत्रिका में सूर्य कैसे हैं? कहीं ग्रहण दोष तो नहीं, कहीं सूर्य आपके नीच के तो नहीं, कहीं सूर्य की डिग्री, सूर्य का बलाबल तो निस्तेज नहीं। उस सब स्थिति के लिए भी ये साधना वास्तव में आपके लिए अमूल्य साबित होगी। ऐसी साधनाएं खुद भी करें, ऐसी साधनाएं यदा कदा अपने बालकों से, बच्चों से, परिवार में किसी न किसी से ज़रूर कराएं। और एक बात बताएं, बहुत लोग डरा देते हैं साधना का असर नेगेटिव हो जाता है, ऐसे मत, नहीं नहीं, ये सौम्य साधना है। ये एक ऐसी दवाई है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, मतलब ये एक ऐसी साधना है इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। मेरे मन में कुछ बातें जब आती हैं तो मैं अपने दर्शकों से ज़रूर बता देता हूँ। मैं कभी ये सोच करके नहीं बैठता कि आपको ये समझाना है, बस जैसा भगवती बुलवा देती हैं मैं आपके लिए बोल देता हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ दर्शकों, आशा करता हूँ कि बहुत अच्छा आपको लाभ मिले और इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय मां इंद्राक्षी।
इस कार्यक्रम में सबसे अच्छा मुझे ये लगा कि पूजा सब लोग मिल के कर रहे हैं, सब अपने अपने जगह में। घर में भी पूजा होती है तो प्रधान लोग पूजा करते हैं, बाकी लोग उसमें सम्मिलित नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो व्यवस्था है वो सबसे अच्छा लगा। मैंने नागपुर शिविर अटेंड किया था, उसके बाद यहाँ भी आया, इसी चीज़ को देखते हुए कि अच्छा लगा। और पंद्रह दिन हो गया लगभग नागपुर शिविर करते हुए, उसके बाद मानसिक शांति बहुत मिल रही है, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। समस्याएं तो ज़िंदगी में रहेंगी ही, लेकिन उसे कैसे जूझा जाए इसकी शक्ति अंदर से महसूस हो रही है कि अब हम कैपेबल हैं उसको फेस करने के लिए।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।